आदर्श हाव यूँ ओके सो मैं आपसे यह जानना चाहते हूं आदर्श की आपने यह एडवांस में एक तो इतनी अच्छी रैंक लाई है आप 527 रैंक के साथ जावलपुर टॉपर बने हैं तो मैं यह जाना चाहती थी कि आपने यह यह एडवांस की कब से आपने प्रप्रेशन स्टार्ट करिये कब से आपको लगा कि मुझे इस फील्ड जुमज से इट खडगपुर में इस तुमेंटेशन है वर रांच तो 9 धालस में जब में था तो 11 असमें मुमेंटम से ज्वाइन कर लिया था और आप प्रशन चालो कर दी तो 9 जब पहले तो मुझे पता भी था इत क्या होता है इलेवन तो से मुझे बताया कि यह एट क्य तो तबसे मुझे भी अच्छा लगने लगा फिर मैं भी उसे पूछता था अच्छी चीजे जानने को मिलती थी तो मैंने नाइन से ही अपना इंट्रेस्ट बना लिया था कि आप मुझे जही आईट करना है तो उसके बाद मैंने भाहिया से पूछा कि कुछ बुक्सम चीजे प्रिफर करो कि जिससे मैं अपनी फांडेशन कर सको आईट के लिए तो मैंने नाइन से अपनी प्रिपेरिशन चालू कर दी थी वैसे पर उस समय इतना मेरा इतना वह भी नहीं था इंटेंसिटी कि मैं ज्यादा कुछ कर पाँ फिर 10 से मैंने और ज्यादा मेलब सीरियस हो गया था मैं 10 से और फिर आखरी के समय तक मैंने काफी कुछ सिलिबस भी कवर कर लिया था 10th class में तो आप कहना चाहते हैं कि आपके भीया ने आपको सजेस्ट किया था आपको उनसे टिप्स मेले थी तो आप भी अब सीनियर है और आपसे जूनियर है नाइन 10th के बच्चे स्टुडेंट्स तो आप उन्हें क्या समझाना चाहते हैं आपका कैसा experience रहा मतलब क्या वह आपका जो decision था वो best decision था एक सही decision था आप क्या tips देना चाहेंगे 9 10 के बच्चों को कि उन्हें कितनी जल्दी जो भी उनका aim है वो decide कर लेना चाहिए उसकी preparation के बारे में तैयारी start कर देनी चाहिए क्या बोलना चाहेंगे अब यह काफी crucial time है कि अगर आपको interest है सही में math or science में तो अभी से आप अपना goal बना सकते है IIT के लिए अगर अभी आपने बना लिया तो आप काफी बच्चों से लीड ले सकते हैं आप काफी आगे बढ़ सकते हैं और फिर आप momentum की help ले सकते हैं यहाँ पर मैं यही कहूंगा कि मतलब आप यह कहना चाहते कि 9 10 एक basic है कि आप यहां से start कर दें ताकि आपको 11 12 में इतनी problem ना हो और आप एक अच्छी scoring कर सकें ओके थैंक्यू सो मच आदर्श कि आपने हमारे साथ यह experience share किया मैं आपको अगें congratulate करना चाहूंगी thank you so much hello Sankalp how are you hello ma'am I am fine okay firstly congratulate Sankalp कि आपने यह एडवांस में इतनी अच्छी rank लाई है मैं आपसे यह जाना चाहूंगी कि आपने scoremax का pre foundation course join किया था तो आपने 9th और 10th से ही अपनी तयारी pre foundation course जो कि एक bright course होता है scoremax का तो आपने 9th 10th से ही अपनी preparation स्टार्ट कर दी तो आपको कितनी help मिली है 11 12th में और यह एडवांस को crack करने में इस course को join करने से के आपको benefit हुआ है yes ma'am मेरे को benefit हुआ था कि जो 9th 10th में अवरी classes होती थी वह actually है कि जो 11 ने पढ़ते हुआ की एक फ़चा था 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 हुआ होता था तो उससे हुआ यह कि मेरे को स्कोल में तो इत्ता फाइदा नहीं वहereyeकुए कि आपने उसको पढ़ चुक है तो आपको बहुती एजीली वो समझ में आ जाता है तो वो मेरे को 11th क्लास में जो हमारे माइनर टेस्स होते थे मेजर टेस्स होते थे उसमें काफी हेल्प किया तो आप यह कहना चाहते है कि जो आपने इसको प्रीफांडेशन कोर्स ज्वाइन किया था उससे आपको स्टाटिंग की बैसिक चीजन क्लियर हुई है जैसे आप यह डिसीजन कर पाई कि मुझे आगे इन फ्यूचर क्या करना है मुझे क्या सबजिक्ट करना है मुझे क्या क्रफिशन करनी है आपको काफी हल्प मिली और अगें आपको मैं चाहोंगे पूरी मोमेंटम फैमिली की तरफ से थेंक यू हेलो अक्षद, हाव यू हेलो मैं, मैं मैं फाइन कि आपने जेएडवांस में इतनी अच्छी रेंक लाई है मैं दिल से तहे दिल से आपको पॉरेट करना चाहोंगे मैं आप से यह जाना चाहती हूं अक्षर कि आपने जो 9 से आपने इसकी प्रिप्रेशन स्टार्ट करी थी 9 से आपने मोमेंटम की जूनियर विंग इसकोर में जॉइन करी थी येस में नाइन से ही मैंने जो नाइन तक मुझे इतना पता नहीं था जेए एक्जाम आयाइटी के बारे में बढ़ देन में मोमेंटम जॉइन किया था एंज सेमिनास वेगर एटेंड किये तो मुझे इंफॉरमेशन मिली थी है वहां से एक मुझे एंटरस जागा था कि मुझे लगता है मेरा डिशिजन बहुत करेक्ट है क्योंकि जितनी जल्दी हम किसी कॉमपोडिशन के लिए स्टार्ट करते हैं उतना ही हम बाकियों से लीड बना सकते हैं ये फाइदा मुझे हुआ नाइन टेंथ में मैंने बहुत सारी चीजी थी जो आयाइटी प्रपेरि प्रफिशन कोर्स भी जोइन किया था कितनी हेल्प मिली आपको एंटी से अग्जाम और कितनी हैं यह बहुत हैल्फुल थे जो पैकेज़ेस थे क्योंकि वह बोड के लिए उसमें को अच्छे हायर लेवल के बीक्वेस्टेंज होते थे जो बहुत अच्छे प्रेपेरिशन कि आपका यह डिसीजन बहुत ही करेक्ट था कि आपको जतना जल्दी हो सटे उतना जल्दी आपको प्रपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए जो भी आपका एम है वह आपको नाइन से डिसाइड कर लेना चाहिए ओके तैंक्यू सो मच अक्षरत कि आपने अपना एक्स्पि करना चाहूंगी कि आपने एडवांस में इतने अच्छी रेंक लाई है मैं आपसे यह जानना चाहती हूं कि आपने मोमेंटम की जूनियर विंग स्कोर मैक्स उसे आपने जॉइन किया था नाइन्थ क्लास से तो आपके लिए कितना बेनिफिशियल रहा उसे जॉइन करना और आपके लिए किस हद तक यह करेक्ट डिसीजन था और कितनी हेल्प मिली आपको उससे नाइन्टेंथ की तो मिलती है कोचिंग से उसके अलावा भी यह रहता है कि अकर अपन मोमेंटम में उसके स्कोर मैक्स के भी टेस्ट मोमेंटम में होते थे उतर से पता चल जाता था थोड़ा गाइडेंस मिल गई तो उससे बहुत कोच है मतलब यह आपका एक बहुत सही डिसीजन था स्कोर मैक्स को ज्वाइन करना और आपके लिए काफी बेनेफिशियल रहा जिससे आप अपने एम को डिसाइड कर सके कि मुझे इन फ्यूचर क्या करना है काफी जाद बेनेफिट रहा था ओके थैंक्यू सो मच आकाश कि आपने हमारा अपना एक्सपीरियंस आपने शेयर किया और अगेन कॉंग्रेचुलेट तू थैंक्यू सो मच